नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको Cement Test के बारे में बताने वाला हूँ। आज जो हम टेस्ट परफॉर्म करने वाले हैं इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जो हम I S code use करेंगे चालीस इकतीस पार्ट फाइव के अनुसार हम ये टेस्ट करेंगे। तो इस टेस्ट में यूज होने वाले अपरेटस वही अपरेटस रहेंगे जो हम स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी में यूज किए हैं, ठीक है। बस फर्क इतना रहेगा कि यहाँ पे प्लंजर हमें चेंज कर देना है, वन एम एम का इनिशियल के लिए यूज करना है और फाइनल के लिए हमें पाँच एम एम का प्लंजर लगाना है, ठीक है गाइस। तो चलिए मैं आपको पूरा टेस्ट परफॉर्म करके दिखाता हूँ और मैं आपको पूरा प्रोसीजर एक्सप्लेन करूंगा और मैं आपको विस्तार से समझाऊंगा, ठीक है। तो बने रहिए मेरे चैनल पे और लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, 400 ग्राम सीमेंट का वेट लेंगे, ठीक है, और हम 400 ग्राम सीमेंट का वेट कर लेंगे एज पर IS code, ठीक है गाइज। फिर उसके बाद सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगा दोस्तों वाटर। वाटर कितना परसेंट हमको लेना है इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो जो वाटर हम यूज करेंगे ये चेक करने के लिए आप मेरा पीछे का वीडियो देख सकते हैं जिसमें स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी हम फाइंड आउट किए हैं। जब तक स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी नहीं निकालेंगे तब तक हमको वाटर नहीं मालूम चलेगा कि हम इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए कितना परसेंट वाटर लेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम एक फार्मूला यूज करते हैं एज पर IS code. जैसा कि आपको देख सकते हैं मैंने किया है इस पर P into point eight five, ये फार्मूला है एज पर IS code, जहाँ पे P हमारा है कंसिस्टेंसी। और दोस्तों हम पीछे वीडियो में आपको कंसिस्टेंसी के बारे में बताया था, तो उसमें हमारा कंसिस्टेंसी आया था थर्टी टू परसेंट, ठीक है। तो थर्टी टू परसेंट का पॉइंट एट फाइव हम करेंगे तो हमें मिलेगा twenty seven point two percent, ठीक है। और फिर उसके बाद हम टोटल वेट ऑफ सीमेंट से twenty seven point two percent जब निकालेंगे टोटल वेट ऑफ सीमेंट का चार सौ ग्राम का, तो हम जैसा कि आप देख सकते हो मैंने कैलकुलेशन किया तो एक सौ एट पॉइंट एट ग्राम आया वाटर, ठीक है। तो एक सौ एट पॉइंट एट ग्राम वाटर हम वेट कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हम बैलेंस पे वेट कर रहे हैं और ये बैलेंस जो यूज कर रहा हूँ मैं वेट करने के लिए, इसका लिस्ट काउंट है पॉइंट वन ग्राम, ठीक है। अब चलिए हम इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम ये आपको बता दें कि इस टेस्ट को परफॉर्म करने से पहले हमें रूम का टेम्परेचर सेट करना पड़ता है जो सत्ताईस डिग्री सेल्सियस प्लस माइनस दो होता है, ठीक है। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी होना चाहिए पैंसठ परसेंट, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, हम ये प्लेट यूज कर रहे हैं जो कि आप देख सकते हैं। इस प्लेट को हम साफ करके और हम जैसे ही सीमेंट सैंपल में वाटर ऐड करेंगे वैसे ही हम स्टॉप वॉच चालू कर देंगे, ठीक है, ताकि हमें ये थ्री टू फाइव मिनट में ही इस टेस्ट को परफॉर्म करके हमें विकेट mould में भर देना है, ठीक है गाइस। और अपरेटस के बारे में आपको मालूम ही है, हम इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए विकेट अपरेटस का यूज करते हैं।
और सबसे पहले टेस्ट में करने से पहले आप देख सकते हैं जैसा कि हम ऑयलिंग कर रहे हैं, हम ग्रीसिंग करके अच्छे तरीके से बिकेट mould में ग्रीसिंग लगा देते हैं और नॉन पोरस प्लेट पे ग्रीस लगा देते हैं, ताकि हमें जब इस टेस्ट को परफॉर्म करने के बाद हम अगर सीमेंट सैंपल को बाहर निकालें तो उसकी वजह से हमें कठिनाई ना हो, आसानी से निकल जाए, ठीक है। और भी हमें टेस्ट करना होता तो हमें प्रॉब्लम नहीं क्रिएट होगा। तो नॉन पोरस प्लेट ये है, अब इस नॉन पोरस प्लेट में भी हम ग्रीसिंग करेंगे। तो नॉन पोरस प्लेट पे ग्रीसिंग करने के बाद हम अब चलेंगे सैंपल मिलाएंगे, ठीक है गाइज। और आपको I S code मालूम ही है, चालीस इकतीस पार्ट फाइव के अनुसार हम ये टेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए हम सैंपल को मिक्स करते हैं। अब सैंपल मिक्स करते ही हम स्टॉप वॉच चालू कर देंगे। यहाँ पे हमने स्टॉप वॉच नहीं यूज किया है, हमने यहाँ पे मोबाइल का यूज किया है, जिसके सहायता से हम टाइम को ध्यान देते रहेंगे, ठीक है गाइज। तो कुछ, कुछ टाइम के लिए हम वीडियो को लेस कर दिए, टाइम लेस यूज किए हैं, ताकि हमके वीडियो लंबा ना हो और आप लोग को अच्छे तरीके से समझ में आए, ठीक है। तो ये ट्रॉयल की सहायता से हम मिक्स करते हैं। और गेजिंग ट्रॉयल के बारे में मैं आपको पीछे वाले वीडियो में बताया ही था, सारे ऑपरेटर्स के बारे में आपको पीछे वाले वीडियो में बताया है, स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी फाइंड आउट किया है, तो आप वो वाला वीडियो जाके देख सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और वैसे गाइज़ अभी एग्ज़ाम का दौर चल रहा था, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा था, बहुत गैप चल रहा था। डी ट्रिपल एस बी का वैकेंसी आया है जेई के लिए, जेई ए दोनों के लिए आया है, ठीक है। अब वाटर ऐड कर दिए हैं, अब उसके बाद हम समय नोट करेंगे, अब समय के हिसाब से हमें काम करना है, ठीक है गाइज। इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम तो गाइज इसीलिए हम फाइंड आउट करते हैं कि हमको ये मालूम चले कि एक ऐसा समय होता है जिसपे सीमेंट अपना प्लास्टिसिटी लूज करना शुरू करता है, और एक ऐसा स्टेज आता है जब सीमेंट अपना प्लास्टिसिटी लूज करना बंद कर देता है, ठीक है। तो वो स्टेज होता है हमारा फाइनल सेटिंग टाइम, और वो स्टेज होता है जब शुरू करता है, वो स्टेट होता है हमारा इनिशियल सेटिंग टाइम, ठीक है। तो मिक्स करने का भी आपको एक तरीका मालूम होना चाहिए, जैसा कि ये हमारे लैब टेक्नीशियन देव कुमार के द्वारा किया जा रहा है, आप देख सकते हैं। अच्छे तरीके से आपको मिक्स करना है ताकि आपका रिजल्ट अच्छा आए, ठीक है गाइज। अब ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात और आप आपको बता दें कि जब हम इस सैंपल को बिकेट मॉल में भरने के बाद हम जब टेस्ट परफॉर्म करेंगे तो उसमें जो हम प्लंजर पहले लगाएंगे इनिशियल टाइम में, वो प्लंजर का थिकनेस होना चाहिए वन एम एम, ठीक है। यानी वन एम एम डाया का वो प्लंजर होगा, और उस प्लंजर की सहायता से हम इनिशियल सेटिंग टाइम करेंगे। फिर जब फाइनल सेटिंग टाइम में हम प्लंजर यूज करेंगे वो फाइव एम एम डाया का होगा, ठीक है गाइस। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हम अच्छे तरीके से मिक्स करके और टाइम का ध्यान रखते रहेंगे। और room temperature is the most important. अगर रूम टेम्परेचर आपका नहीं सेट रहेगा अच्छे से तो हमें रिजल्ट अच्छा नहीं मिलेगा। इसलिए पहले तो रूम टेम्परेचर हमें सेट करना पड़ता है, नहीं तो फिर हमें रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेगा और लेट मिलेगा। इनिशियल टाइम और final setting time late perform होगा, ठीक है गाइस। तो आप कोई भी Cement Test करिए, आपको रूम टेम्परेचर मेंटेन करना ही होगा, नहीं तो आपका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा, ठीक है। तो देखिए हम अभी प्लंजर लगा देते हैं, वन एम एम का प्लंजर जैसा कि हम अभी लगाने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं प्लंजर मैंने बिकेट अपरेटस में लगा दिया है और बिकेट mould में अभी हम सीमेंट सैंपल भर रहे हैं ट्रॉयल की सहायता से, अच्छे तरीके से भर के थोड़ा सा उसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि उसमें का एयर वाइट्स निकल जाए और अच्छे तरीके से सैंपल फिट हो जाए, जिससे हमें रिजल्ट अच्छा मिले, ठीक है। तो अभी हम सैंपल को भरने के बाद अब हम बिकेट अपरेटस पे रखेंगे और हम एक स्टार्टिंग रीडिंग देखेंगे। स्टार्टिंग रीडिंग तो अगर नहीं मिलेगा फिर एक और देखते हैं, ऐसे हम तीन बार रीडिंग देखते हैं। तो एक एक रीडिंग का हम टाइम नोट करते जाते हैं कि मैंने कितने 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 बजे पे मैंने देखा, ठीक है। तो अभी देख लीजिए, आप टेस्ट को देख लीजिए कैसे करते हैं। तो मैं आपको एक फॉर्मेट पे अच्छे से इसका पूरा मेथड समझाता हूँ, क्योंकि जब कहीं आप जॉब करने जाते हैं तो आपको ये चीज़ आना चाहिए कि हम इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम कैसे निकालें, ठीक है। बहुत से लोगों को नहीं समझ में आता है, तो मैं आपको लास्ट में एक फॉर्मेट पे, अपने कंपनी के फॉर्मेट पे अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो देखिए जैसा कि मैंने mould में भर के अच्छे से फिनिशिंग विनिशिंग दे करके मैंने अब ये पेनिट्रेशन दिया, ठीक है। तो पहले तो रीडिंग एकदम नहीं अचीव होगा, पूरा अच्छे से नहीं मिलेगा। अब उसके बाद कुछ देर बाद, एक आध घंटे बाद हम फाइनल सेटिंग का, तो आप देख सकते हैं हमको ये रीडिंग मिल गया है। मैं कुछ देर बाद वीडियो बना करके अच्छे से देख रहा हूँ, मुझे रीडिंग मिल गया है। फाइव टू सेवन अगर आ जाता है, लिस्ट काउंट पे होता है इंडिकेटर पे, तो हमें अचीव हो जाता है। देख सकते हैं आप हमारा फाइव पे पहुंच गया है। यानी अब ये देखिए दोस्तों, कुछ देर बाद मैंने वीडियो और मर्ज करके मैंने फाइनल का देख रहा हूँ, फाइनल सेटिंग टाइम। अब ये फाइनल सेटिंग टाइम का ये अगर हमको सीमेंट पेस्ट जो हम बिकेट मॉल में भरे हैं, अगर उस पर कोई मार्क नहीं होता है तो यानी हमारा ये जो प्लास्टिसिटी लूज कर चुका है, इस पर हमें फाइनल सेटिंग टाइम मिल गया, ठीक है। मैंने एक बार और टेस्ट किया था तो उस पर नहीं मिल रहा था, अब ये फाइनल सेटिंग टाइम दोस्तों, अब ये फाइनल सेटिंग टाइम हमको मिल गया है। चलिए मैं आपको फॉर्मेट पे अच्छे से समझाता हूँ। चलिए ठीक है, फॉर्मेट पे देखिए आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है गाइस। चलिए दोस्तों, मैं एक रफली आपको फॉर्मेट पे समझा रहा हूँ। तो जैसा कि मैंने सबसे पहले इनिशियल सेटिंग टाइम का पहले पेनिट्रेशन जो दिया था ग्यारह बज के दस मिनट पे, ठीक है, तो उसे उस पर हमें जीरो जीरो पेनिट्रेशन मिला था, ठीक है। जैसे कि मैं आपको समझा दूँ, आपको वीडियो में नहीं समझ में आया होगा, ये हमारा बिकेट mould है और ये इंडिकेटर है। और इसमें दोस्तों जब हम इसे रिलीज करते हैं, प्लंजर को क्विकली रिलीज करते हैं, तो ये प्लंजर हमारे बिकेट mould में जब अंदर जाता है, पेनेट्रेट होता है, तो एक ऐसा रीडिंग मिलता है फाइव टू सेवन के अंदर अगर रीडिंग मिल जाता है तो हमें मालूम चल जाता है कि उस स्टेज पे हमें इनिशियल सेटिंग टाइम मिल गया है, ठीक है। तो हमें 5.5 पे जा कर के हमें बारह दो बज के छब्बीस मिनट पे हमें ये रीडिंग मिल गया, ठीक है, 5.5। और हमको बारह बज के दस मिनट पे मिला था, दो आया था, उस पर भी हमको initial initial setting time हमको अचीव नहीं हुआ, ठीक है। और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इनिशियल सेटिंग टाइम निकाला है एक सौ छियानवे मिनट आया, ठीक है। आप देख सकते हैं मैं ग्यारह बज के दस मिनट पे निकाला हूँ और उसके बाद मैंने दो बज के छब्बीस मिनट पे हमें ये रीडिंग मिल गया। तो आप निकाल सकते हैं इतना टोटल आएगा आपका एक सौ छियानवे मिनट, ठीक है। आप कैलकुलेट कर लीजिए दोस्तों, एक घंटा ग्यारह दस पे एक घंटा, बारह ग्यारह दस से बारह दस एक घंटा, बारह दस से एक दस दो घंटा, फिर उसके बाद दो छब्बीस, ठीक है। यानी कि दोस्तों आप अगर कैलकुलेट करिएगा तो एक सौ छियानवे मिनट आएगा, ठीक है। अब फाइनल सेटिंग टाइम देखिए आप, फाइनल सेटिंग टाइम दोस्तों हम तीन बज के पैंतीस मिनट पे देखें तो हमें कोई मार्क नहीं मिला, मार्क मिल गया। और हम चार बजे देख रहे हैं तब भी हमको मार्क मिल रहा है। विकेट ऑपरेट विकेट mould के ऊपर जब हम प्लंजर क्विकली रिलीज करते हैं फाइव एम एम डाया का प्लंजर लगाने के बाद, तो हमें उस पर मार्क अगर मिलता है तो समझ लीजिए कि हमें फाइनल सेटिंग टाइम नहीं मिला, ठीक है। तो हमें चार बज के तेईस मिनट पे मार्क मतलब mould के ऊपर मार्क दिखना बंद हो गया, तो जिस पे हमें मिल गया चार बज के तेईस मिनट पे हमें फाइनल सेटिंग टाइम मिल गया, ठीक है गाइस। तो फाइनल सेटिंग टाइम अगर हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे final setting time? Final setting time हम ग्यारह बज के दस मिनट से चार बज के तेईस मिनट के बीच में कितना समय लगा वही हमारा फाइनल सेटिंग टाइम है। यानी मैंने कैलकुलेट किया तीन सौ तेरह मिनट पे मुझे फाइनल सेटिंग टाइम मिला और इनिशियल सेटिंग टाइम एक सौ छियानवे मिनट पे मिल गया, ठीक है। तो ये है दोस्तों प्रोसीजर निकालने का। अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप हमको कमेंट करिएगा, अच्छे से समझ हम मैं आपको क्लियर करने का कोशिश करूँगा, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। Thanks for watching guys.